इशा मालविया और समठ जुरैल के बीच में इन दिनों काफी कोजी मूमेंट में देखने को मिल रहा है और इशा और समठ के इस हरकत के बाद अब जो है इशा मालविया के पैरेंस उनके मम्मी पापा ये डिमांड कर रहे हैं इशा जो है वो शो कुईट करे और शो से बाहर निकल जाए तो क्या है पुरी डीटेल आए जानते हैं शो में पहले तो बिग बॉस वालों ने दो एक्स कपल की एंट्री करवाई और दो एक्स कपल के बीच में फिट धीरी-धीरे सब नॉर्मल होते हैं लेकिन जैसे ही अभिशेक और इशा के बीच सब नॉर्मल हो रहा था वहीं बिग बॉस ने समर्थ जुरयल के एंट्री करवादी इशा के करेंट बॉइफ्रिंट थे जो की तो इशा और समर्थ के बीच में इन दिनों बिग बॉस के घर में काफी नजदिक यां बढ रहा है और दोनों का जो एक दूसरे के साथ कोजी मुमेंट है वो देखकर फैंस भी इशा और अभिशेक को ट्रोल कर रहे हैं लेकिन इतने दिनों से हमें इशा और अभिशेक के बीच में नॉर्मल हग और दोनों के बीच में किसर्स रोमेंटिक मुमेंट देखने को मिर रहा था परान हमने देखा कि किस तरह से समर्थ और इशा जो है दोनों कमल की नीचे किस करते नजर आये साथ ही बाद में दोनों ने राजाई जो है वो और के फिर राजाई के दीचे दोनों थे तो आपको पता दे कि अब इन सब के बाद उरारिया के को स्टार लोकेस भट का कहना है क इशा के ममी पापा का कहना है कि उनके और इशा यानि कि समर्थ और इशा के बीच में जो नजिकियां बढ़ रही है उनसे वो देखा नहीं जा लहा है और वो चाहते है कि समर्थ को छोड़कर इशा जो है शो कुछ करके बाहर आ जा है लेकिन शो का कुछ rules है जिसके वज़े से इशा इस वक्त शो से बाहर नहीं निकलती लेकिन इशा का ये हरकत देख के उनके मुमी पापा काफी सर्णना है उनके पापा जो है वो एक सरकारी officer है और वो चाहते है कि इशा ये सब काम ना करे शो सब में काम ना करें तो इशा के काम करने के वज़े से भी उन्हें शो में काम करने के वज़े से भी उन्हें प्रॉब्लम है और समर्ट और इशा के रिलेशन्शिप को रेकर खास करके उन्होंने आपती जताई है तो अब जो है समर्ट और इशा के इस हलकत पे उन्हें विकेंड के बार पे फटकार तो डेफिनेटली मिनने वाली है क्योंकि हमने विक बॉस पंद्रा में विक बॉस सोला में मतलब पिछले हर सिजन में देखते हैं कि जब भी ऐसा कुछ मुव्मेंट दिखता है सलमान खन उन्हें लथार्ट में जरूरे सोला में हमने देखा था कि गौतम विग और सौंदरिया के बाथरूम वाले इंसिदेंस को लेकर उन्हें काफी कुछ सुनना पड़ा था और सिर्फ एक विकेंड के बार ने वल्कि पिछले कई विकेंड के बार उन्हें उस टॉपिक के बारे में सुनना पड़ा था अब जब इशा के ममी पपा ने ऐसे अपती जताई है तो डेफिनेटली सन्मान करने पत्कार लगाएंगे वेल इशा और समट के इस रिलेशन्शिप पे इस हरकत पे आपका क्या कुछ कहना है इशा के पापा ममी जो चाह रहे हैं क्या वो सही चाह रहे हैं कॉमेंट में हमें बताएं और भी अब्डेट्स के लिए सब्सक्राइब करें अब शब्तो